वाह सो यमी। ये देखिए, इससे कहते हैं स्वीडिश। इतनी लजीज दिख रही है कि बस क्या कहने। वाह वाह वाह। Hello friends, taste with Mamta की किचन से मैं Mamta Sharma देवभूमि Uttarakhand से आपका स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही कमाल की रेसिपी लाई हूँ जो आपकी पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाएगी। और कभी कोई घर में गेस्ट आ जाए तो आप टेंशन फ्री हो जाइए कि उनको आपने स्वीडिश में देना क्या है। ये इतनी जल्दी तैयार होती है और उससे कहीं गुना ये टेस्टी होती है। तो ये देखिए, ये बनी है बहुत ही मज़ेदार सी वर्मिसेली की खीर कह लीजिए इसको, स्वीडिश तो है ये, लेकिन बहुत ही कमाल की है। बहुत आप बनाएंगे आपको खुद समझ में आ जाएगा कि ये कितनी मज़ेदार बनी है। तो आप एक बार मेरी इस रेसिपी से ज़रूर ट्राई कीजिए, तो आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। तो आइए फ्रेंड, देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। चलिए। तो गाइस, इस टेस्टी सी स्वीट डिश को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन रख लिया है गैस पे और उसमें हल्का सा तले पे पानी डाल रखा है ताकि जब मैं दूध उबालूँ तो वो तले पे ना चिपके। तो दूध आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं ये पैकेट वाला दूध इस्तेमाल कर रही हूँ और ये हाफ़ लीटर दूध मैं यूज़ कर रही हूँ। तो आप अपनी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अभी हम इस दूध को पहले अच्छे से बॉइल्ड होने देंगे। चलिए, तो दूध यहाँ पे उबल चुका है। ये देखिए, दूध अच्छे से उबल गया है। अब हम इसे किनारे कर देंगे और यहाँ पे अब हम एक भगोना रखेंगे। ये मैंने एक बर्तन रख दिया है ना खाली। तो अब मैं ये बहुत थोड़ा सा वन फोर्थ के करीब यहाँ पे घी डाल रही हूँ। और ये घी मेल्ट हो चुका है, ठीक है। तो मैं आपको दिखा दूँ, मैंने ये एक कटोरी से बहुत थोड़ा सा कम यहाँ पे जो सेवियाँ होती है ना वर्मिसेली, वो डाल दी है। गैस की फ्लेम को कम रखिएगा और इसे फटाफट हल्का हल्का हम भून लेंगे। ध्यान रहे जले ना। ये सारी वर्मिसेली भुन चुकी हैं। अब हम क्या करेंगे, आप इस तरह से किसी भी ब्रांड का कस्टर्ड पाउडर ले सकते हैं। मैंने वैनिला फ्लेवर्स में लिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, मैंने इस तरह से एक छोटा सा गिलास लिया है, उसमें मैं ये दो चम्मच करीब कस्टर्ड पाउडर डालूंगी।
क्योंकि मैं हाफ़ के जी दूध की बना रही हूँ तो उसमें दो चम्मच काफ़ी है। और ऊपर से थोड़ा सा ठंडा पानी डालूँगी। ठंडा मतलब नॉर्मल वाटर है, ठीक है? और इसे आप चाहें तो नॉर्मल दूध में भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नॉर्मल पानी में ही इसे घोल रही हूँ इस तरह से। तो इसको मैं रख के किनारे कर देती हूँ जब तक। और अब ये, और यहाँ पे वर्मिसेली भी बिल्कुल अच्छे से पिंक हो गई है, बहुत सुंदर सा कलर आ गया है, सुनहरा सा। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें ये दूध ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से हिला लेंगे। और अब ये आपस में इसकी कोई गुठलियाँ नहीं बनेंगी, क्योंकि हमने इसको अच्छे से भून रखा है है ना? तो अभी इसके बाद साथ ही साथ हम क्या करेंगे, मैंने इस तरह से ये इलायची पाउडर पीस के रखा हुआ है। आप चाहे तो इलायची को कुट के भी इसमें डाल सकते हैं। पाउडर डालने से क्या होता है, इलायची वेस्ट नहीं होती। कई बार क्या होता है ना, हम लोग जब कुट के डालते हैं तो कई लोग इलायची खा नहीं पाते हैं, तो इसलिए वो किनारे फेंक देते हैं, तो इलायची वेस्ट हो जाती है। इसलिए कोशिश कीजिए कि इलायची का पाउडर ही बनाइए। और इलायची पाउडर की मैंने वीडियो अपने चैनल पे डाली हुई है, आप देख सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से पहले कुक होने देंगे, थोड़ा सा उबाल आने देते हैं इसको। और अब मैंने गैस गैस की फ्लेम को तेज कर दिया है। इसको पहले उबाल आने देते हैं अच्छे से। तो फ्रेंड्स, ये उबाल आने लग गया है, आप देख पा रहे होंगे, और ऊपर को आ रहा है ना। तो अभी हम इसी बीच क्या करेंगे, इसमें ये कस्टर्ड मिला देंगे और बहुत धीरे धीरे मिलाइएगा, एक हाथ से मिलाइए और दूसरे हाथ से इसको हिलाते रहिए, वरना कस्टर्ड तो अभी ठंडा है ना, तो वो एकदम लम्स पड़ जाएंगे उसमें। ये देखिए कितना बढ़िया से एकदम गाढ़ा सा हो गया है। और दूध अगर आपको कम लगे तो थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं। तो ये एकदम बहुत गाढ़ा सा हो गया है ना, ये देखिए। आप चाहें इसमें थोड़ा पानी या दूध ऐड कर सकते हैं। तो मैं हल्का सा इसमें पानी ही ऐड कर दूंगी, बहुत थोड़ा सा। और इसको अब हम पकाएंगे, ठीक है। और इसी बीच मैं इसमें क्या करूँगी, मैंने ये जितनी वर्मिसेली ली थी उससे थोड़ा सा कम मैंने चीनी ली है। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिए। और अगर आप मीठा तेज़ पसंद करते हैं तो थोड़ा तेज़ डाल दीजिए, और थोड़ा कम पसंद करते हैं तो थोड़ा कम कर सकते हैं। तो मैंने ये मेज़रमेंट के हिसाब से बनाया है, तो जितनी वर्मिसेली थी उतनी ही चीनी पड़ती है इसमें।
और ये बनके बहुत ही टेस्टी होती है। आप चाहें इसके गरम गरम खाएँ, चाहे ठंडा खाएँ, ये दोनों में ही बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है, बहुत ही यमी होती है। तो और इसमें से जो इलायची का फ्लेवर है इतना बढ़िया आ रहा है ना इस समय, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। बस इसको एक उबाल और आने देते हैं और उसके बाद हम गैस बंद कर देंगे। इसको थोड़ा सा अभी हम और कुक होने देते हैं। चलिए। तो फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छे से कुक हो गया है, आप देख रहे होंगे, और अच्छे से गाढ़ा भी हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसी बीच इसकी गैस को बंद कर देते हैं, ठीक है। ये देखिए बहुत अच्छे से कुक हो गया है, काफ़ी देर से पक रहा है। तो अब हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। और मैंने यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स कट करके रखे हैं ना, तो फिर आप अपनी ज़रूरत के अनुसार उन्हें मिला सकते हैं, आपको जो पसंद हो डाल सकते हैं। और ये बिना ड्राई फ्रूट्स के भी बहुत टेस्टी बनता है ये। तो अभी मैं इसको ठंडा होने के लिए रख देती हूँ थोड़ी देर, फिर मैं आपको इसको सर्व करके दिखाती हूँ। चलिए। तो गाइस ये देखिए, ये स्वीट डिश बिल्कुल ठंडी हो चुकी है, थोड़ा सा गुनगुनी है लेकिन लगभग ठंडी हो चुकी है, ठीक है। तो ये इतनी बढ़िया बनी है, इसका टेक्सचर देखिए आप, देखकर ही मुंह में पानी आ रहा है। कभी कोई गेस्ट आ जाए तो टेंशन फ्री हो जाइए, ये सिर्फ पाँच मिनट में बन जाती है। बहुत ही इजी रेसिपी है, बहुत ही आसान तरीके से बन जाती है और बहुत कम सामानों से बनती है, ये इसकी खासियत है। तो चलिए अब हम इसको सर्व करते हैं, आइए। तो ये देखिए, ये मैंने एक स्वीट बॉक्स में सर्व कर दी है, बहुत ही बढ़िया बनी है। और अब आप चाहें तो इसको किसी भी ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये थोड़ा सा किशमिश लिए हैं, थोड़ा सा ये बादाम मैंने बिल्कुल फाइन चॉप कर लिए हैं और थोड़ा सा ये गोले के पीस को मैंने इनको पतला पतला कट कर लिया है। तो बहुत ज़्यादा मैं नहीं डालूँगी इसमें। तो अभी मैं क्या करती हूँ इसको, ये देखिए कितना बढ़िया से इसका लुक आएगा, देखिए कितनी सुंदर लग रही है ये, बहुत ही बढ़िया दिखती है, मज़ा आ जाता है इसको देख के। और खाने में इतनी टेस्टी होती है कि बस क्या कहने। ये दिखने में जितनी लजीज लग रही है ना, ये खाने में उससे कहीं गुना ज़्यादा है। ये देखिए कितना सुंदर इसका लुक आया है। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको भी ये ज़रूर पसंद आएगी। ये रेसिपी बहुत इजी है, बहुत ज़्यादा इजी है, तो आप भी इसको एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिए। तो फ्रेंड्स, I hope कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल पे जाके उसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक यू.